नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय। मैं आरपी सिंह आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे विशेष कार्यक्रम धम्मदीप में, जिसमें हमने कल चर्चा की थी अष्टांगिक मार्ग के सम्यक कर्म पर। इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम चर्चा करेंगे अष्टांगिक मार्ग के सम्यक आजीविका पर। इस विषय पर विस्तृत जानकारी देने के लिए हमारे मध्य उपस्थित हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी। डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी ने बुद्ध दर्शन में उच्च शिक्षा प्राप्त की है तथा आप देश विदेश में अनेकों सम्मानों से अलंकृत होने के साथ साथ अनेक मंचों पर बुद्धिज्म पर अपने विचार रख चुके हैं। तो हम स्वागत करते हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी का। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स।
भंते जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस विशेष प्रोग्राम में। जैसा कि आप हमेशा से देखते आए हैं, हमारे अनेकों दर्शक अपनी जिज्ञासाओं के लिए हमसे प्रश्न पूछते हैं व्हाट्सएप पे और ईमेल के द्वारा, और दर्शकों के प्रश्न के लगातार आने के कारण हमें उसमें से छांटना पड़ता है कि हम किस दर्शक का प्रश्न लें। और कुछ ऐसे भी प्रश्न होते हैं जो बहुत ही पर्सनल होते हैं, जो कि आपको उनके फ़ोन नंबर के साथ दे दिए जाते हैं कि आप उनका जवाब दे सकें। आज हमने एक प्रश्न लिया है कि एक सामान्य व्यक्ति को कितने, कम से कम कितने मार्ग का पालन करना चाहिए। ये एक बहुत ही सामान्य प्रश्न है, कृपया इस पर हमारे दर्शकों का मार्गदर्शन करें।
बहुत बहुत धन्यवाद आरपी सिंह जी, आपने आज अपने इस धम्मदीप कार्यक्रम में दर्शकों के बड़े अच्छे प्रश्नों को आपने उपस्थित किया है। और प्रश्न है कि मानव के जीवन में हम किस तरह से आ, कौन सी ऐसी बातें हैं जिससे हम अच्छे ढंग से जीवन को जी सकते हैं। तो आपने देखा होगा कि सभी मनुष्य अपने जीवन काल में सुख पाना चाहते हैं। ऐसा कोई भी जीवन नहीं है मनुष्य का, या ऐसा कोई प्राणी नहीं है जो जीवन में सुख सुखी होना नहीं चाहता। लेकिन कुछ मूलभूत बातें हैं जिसके कारण मनुष्य सुखी होता है। और जैसे आपने देखा होगा कि उसको पर्याप्त धन है तो भी खुशी मिलती है।
उसके पास में अपनी संतान है तो खुश, खुशी मिलती है और अपने संपत्ति का उपयोग करने का उसे सुख प्राप्त होता है। और आए दिन आपने देखा होगा जैसे हम पंचशील है, अष्टांगिक मार्ग है, जब इसका हम आचरण करते हैं तो स्वाभाविक तौर पर हमारा मन अच्छी तरह से संस्कारित होता है और अच्छे मार्ग पर लगने की वजह से उस जीवन में कहीं ना कहीं हमें खुशी और अच्छे ढंग से जीवन जीने का अवसर प्राप्त होता रहता है। कोई भी मनुष्य नहीं चाहता कि उसे दुख प्राप्त हो जाए, लेकिन स्वाभाविक तौर पर आपने देखा होगा कि कुछ प्राकृतिक रूप से जो घटनाएं मनुष्य के जीवन काल में घटती हैं उससे तो मनुष्य को दुख उत्पन्न होता है, जैसे किसी की मृत्यु हो जाए अपने परिवार या सगे संबंधी या नातेदार के लोगों में, तो ये चीज़ें आपने देखा होगा कि वो दुख उत्पन्न होते रहता है। और वैसे ही आपने देखा होगा कि जो मनुष्य अपने जीवन काल में अपने खुद के कर्मों से आए दिन जो भी हम कर्म करते हैं तो उसका जो प्रभाव है वो हमारे दैनिक जीवन में पड़ते रहता है। तो उसके कारण भी हम लोग अच्छे से जब हम काम करते हैं या कर्म करते हैं तो उसका जो रूपांतरण है वो हमारे सुख में तब्दील होते रहता है। और इसीलिए अच्छे चीज़ों को लाने के लिए हमें रोज़ अभ्यास करना होता है। जैसे आपने देखा कि हम पूरी तरह से सकारात्मक दृष्टिकोण को जब बनाए रखते हैं और जब हम अपने मन के मन को सही ढंग से संस्कारित करते हैं और वो जब अच्छा काम करना शुरू होता है तो कहा गया कि अच्छे कार्य का परिणाम अच्छा और अच्छे विचार करने का परिणाम भी अच्छा होता है। लेकिन जैसे जैसे हम मन में अलग अलग तरह की जो विचार है वो जब आ जाते हैं तो स्वाभाविक तौर पर आप देखेंगे तो ये पाएंगे कि वहाँ पर अनेक प्रकार की समस्या उत्पन्न हो जाती है। लेकिन जैसे ही आप देखेंगे कि हम अपने जीवन काल में स्वाभाविक तौर पर जो कुछ भी अच्छा आचरण है वो है अच्छा कुशल कर्म। तो जैसे आपने देखा कि हमें मूर्खों की संगति नहीं करना, माता पिता की सेवा करनी चाहिए, बहुत सारी कलाएं हमने सीखनी चाहिए, जीवन में हमें दान देना चाहिए, सुभाषित वाणी का प्रयोग करना चाहिए, अच्छे स्थानों पर रहना चाहिए और चित्त को निर्वाण के इस मार्ग पे लगाना चाहिए। तो ये खुशी का एक मार्ग है और जो छोटी छोटी बातों से हमें खुशी प्राप्त होती है अपनी वाणी से, अपने आचरण से, जिसके कारण हम लोग खुश हो सकते हैं या खुश रह सकते हैं, यही एक उसका उपाय है। तो आज आप सभी दर्शकों ने इस प्रश्न को पूछा है तो मैं आपका सबका बहुत बहुत धन्यवाद अदा करता हूं कि आपने ये ऐसे प्रश्न पूछकर मैंने पूरा प्रयास किया कि आप इस तरह के प्रश्न पूछते भी रहिए और मैं जो आपका सवाल का जवाब देता हूं तो पूरा प्रयास करता हूं कि आप भी संतुष्ट हो। तो आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
भंते जी बहुत बहुत धन्यवाद।
आज हम अपने मूल विषय पर आते हैं और भंते जी, आज का मूल विषय है अष्टांगिक मार्ग के सम्यक आजीविका पर विस्तार से हमारे दर्शकों को बताएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आरपी सिंह जी, आपने अपने दर्शकों के लिए आज अष्टांगिक मार्ग का जो सम्यक आजीविका है इस पर आपने यहाँ पर चर्चा करने के लिए यहाँ पर आमंत्रित किया है और मैं आप लोगों को आज सम्यक आजीविका के बारे में विस्तार से बताऊंगा। चूँकि आप जानते हैं कि तथागत गौतम बुद्ध ने पहली अपनी देशना में अष्टांगिक मार्ग को बताया था और उसे वे मध्यम मार्ग कहते हैं। पाली में उसे मझ्झिमा पटिपदा, यानी ऐसा मार्ग जो मध्यम है और जीवन जीनो जीवन जीने के लिए सुखद भी है और इसे हम अपने जीवन काल में अंगीकार भी कर सकते हैं। हम जानते हैं कि उन्होंने पूरी तरह से कठिन तपस्या का जो मार्ग है वो पूरी तरह से त्याग दिया और जो निम्न स्तर का है वो भी उन्होंने इस मार्ग को त्याग दिया था। यानी अति कष्ट शरीर को देना, वो समझते थे कि इससे कोई भी लाभ प्राप्त नहीं हो सकता, बल्कि हम मध्यम मार्ग से ही अपने जीवन को अच्छी तरह से जी सकेंगे। तो आपने देखा होगा कि संसार में जो भी मनुष्य जन्म लेते हैं वो जन्म लेने वाले मनुष्य को अपनी आजीविका चलानी होती है। आजीविका जैसे आपने देखा होगा, लेकिन बुद्ध कहते हैं कि ये सम्यक हो, सही आजीविका हो। वो ज़्यादातर प्रयास करते रहते हैं और बताते रहते हैं कि हम जो भी कार्य करते हैं अपने जीवन काल में उससे किसी भी आदमी को किसी भी प्रकार का कोई कष्ट ना हो, किसी भी प्रकार का उसे कोई हानि ना हो, किसी भी प्रकार से किसी व्यक्ति की कोई हिंसा ना हो जाए, किसी भी प्रकार से किसी आदमी को अनेक प्रकार के कष्ट उठाने पड़े, ऐसे कार्य मत करिए। बल्कि हमें जीवन जीना है और जीवन को जीने के लिए हमें कुछ कार्य भी करने पड़ते हैं। बिना कार्य के मनुष्य जीवित नहीं रह सकता। तो आपने देखा होगा बुद्ध स्वयं कहते कि मैं हमेशा किन बातों के लिए प्रेरित करता हूँ, तो वह कहते कि सब पापस्य करना, यानी मैं ऐसे पाप कर्म करने से मना करता हूँ, यानी ना करे, और कुशलस्य उपसंपदा अर्थात कुशल कर्म का संपादन करे, उसे बढ़ाए, उसे जीवन काल में बार बार करने की कोशिश करते रहें। और फिर वो कहते हैं सचित्त परियोदपना। सचित्त परियोदपना मतलब जो हमारा चित्त है उसको शुद्ध करते रहें। जब उसमें अशुद्धियाँ आ जाती हैं तो हम उसको शुद्ध करते रहें। और एतंग बुद्धान शासनं, तो वे कहते हैं कि यही बुद्धों की शिक्षा है, यही बुद्ध का धर्म है, यही मनुष्य के जीवन जीने के लिए एक बड़ा उत्तम मार्ग है। तो बार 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 हम प्रयास करते रहे कि जो कुछ भी अपने कार्य से अलग अलग तरह की जो चीज़ें देखने के लिए मिलती है वो होने पर हम स्वाभाविक तौर पर इन चीज़ों को कर सकते हैं। और इसलिए उन्होंने उपदेश दिया कि हमें सम्यक मार्ग का जीवन जीना चाहिए।
लोग अलग अलग तरह से अपने इस जीविका को चलाते रहते हैं। उसके जीविका जीविका उपार्जन के लिए अलग अलग प्रकार के हमें उपाय देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन क्या हम सभी लोग इस जीवन काल में वह बातों को जान करके, समझ करके हम जीवन को जी रहे हैं? तो बुद्ध कहते हैं कि मैंने कुछ खास बातें आप लोगों को बताई है कि कहाँ जहाँ पर हिंसा होती होगी तो ऐसे कार्य ना करो, जहाँ पे चोरी होती होगी ऐसे कार्य ना करो, जहाँ पर व्यभिचार होता होगा वहाँ पे ऐसे कार्य ना करो, जहाँ पर झूठ बोलना पड़ता होगा वहाँ ऐसे कार्य ना करो, जहाँ पे मादक पदार्थ का सेवन करने के लिए प्रेरित किया जाता है तो ऐसे कार्य ना करो, और क्रोध का जो समय आता है वो ऐसे कार्य को ना करे। और जब हम इस तरह से अपने आप को बना पाते हैं तो स्वाभाविक है कि हमारा जो मन है जिसे हम चित्त भी कहते हैं तो यह बड़ा शुद्ध रहता है और अच्छी तरह से काम करने के लिए हम प्रेरित करते रहते हैं। उनकी धारणा ये थी कि कम से कम जो है ऐसे कार्य करें जिससे हम अन्य लोगों पर किसी भी प्रकार के हानि होने का प्रभाव न देखें। जैसे एग्जाम्पल के लिए कोई शराब का बिजनेस करता हो, शराब का व्यवसाय करता होगा, तो आपने देखा पैसे तो उसे प्राप्त होंगे, लेकिन जब वो शराब जो है लोग उसका सेवन करते हैं और सेवन करने के कारण जो है यदि मान लिया बीमारी हो गई और उसके बाद में मृत्यु हो जाती है, तो एक आदमी ने तो सेवन किया, लेकिन उसका जो प्रभाव है अन्य लोगों पर भी देखने के लिए मिलता है। कैसे? तो आप पाएंगे कि जो परिवार है, परिवार के अन्य सदस्य भी इसके जो पीड़ा है या इसका दुख है वो भी उन्हें सहन करना पड़ता है। तो बुद्ध बड़े दार्शनिक रूप से सोचते हैं, थोड़ा व्यापक तरीके से सोचते हैं कि हमारी जो आजीविका है, जहाँ पर शोषण हो रहा है, जहाँ पर अन्याय हो रहा है, जहाँ पर अत्याचार हो रहा है, जहाँ पर अलग अलग तरह की हमें हानि हो उठानी पड़ रही होगी, तो ऐसे व्यवसाय को करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यानी व्यवसाय को करके दुख प्राप्त होता होगा तो वहाँ पे हमें ऐसे व्यवसाय को करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन जिस व्यवसाय को करके हमारे लिए और औरों के लिए भी ये बड़ा लाभदायक है तो उसे हमें अवश्य करनी चाहिए और बल्कि उसे दिनों दिन करने के लिए प्रयास करनी चाहिए। इसलिए ज़्यादातर वो इस बात पर जोर देते हैं कि हमें धन तो अर्जन करना है, अपनी जीविका तो चलानी है, लेकिन उस जीविका को चलाने के लिए सही तरीके से धन का जो हम लोग अर्जन करते हैं या धन अपने जीवन काल में हम कमाते रहते हैं, तो उसका इस ढंग से हमें जब उपयोग करते हैं या उसको हम ठीक ढंग से कमाते हैं तो उसका बेनिफिट भी हमारे जीवन काल में होते रहता है और उसका लाभ भी हमारे जीवन काल में प्राप्त होते रहता है। तो यह एक बड़ी ही महत्वपूर्ण बात है मनुष्य के अपने जीवन काल के लिए कि हम उससे हम ठीक ढंग से समझने की कोशिश करें। तो बुद्ध ने कुछ खास बड़े महत्वपूर्ण उपाय बताए हैं।
ऐसे कौन से हमने व्यवसाय नहीं करना, चूँकि आपने देखा होगा कि ये आजीविका जो है हमारे अपने आर्थिक चीज़ों को मजबूत करती है और हम, हमें जीवन जीने के लिए संसाधन उपलब्ध भी कराती है। लेकिन क्या हमें ऐसे मार्ग से पैसों को लाना जो हमारी जीविका के लिए सुखद हो सकता है, तो आप पाएंगे कि नहीं। तो एक सत्य तो इस संसार में ज़रूर होता है। आपने देखा हो कि बहुत पूंजीपति भी व्यक्ति है और एक बहुत गरीब आदमी है। जब आप दोनों को देखेंगे तो क्या एक बहुत पूंजीपति आदमी है वो कभी मरते हुए नज़र नहीं आता, और एक बहुत गरीब आदमी है वो मरते हुए नज़र आता है। तो दोनों में आप देखेंगे कि सृष्टि का जो नियम है यहाँ पर सभी मनुष्य के साथ में समान रूप से लागू होता है। कोई ये नहीं कह सकता कि बहुत पूंजीपति है तो वह कभी मृत्यु को प्राप्त नहीं होगा और एक गरीब आदमी है तो मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोनों ही यह समान रूप से जो है इस संसार में आपने मनुष्य को जाते भी देखा होगा। लेकिन बुद्ध यहाँ पर बड़े अच्छी तरह से बताना चाहते कि हमारे जो कार्य करने का तरीका है वो नैतिक होना चाहिए। यदि वो नैतिक रहता है तो स्वाभाविक तौर पर हम ठीक ढंग से उस चीज़ों को कर पाएंगे। तो वो कुछ ऐसे व्यवसाय है जिनको वो करने से मना करते हैं। तो वो कहते हैं कि जैसे स्त्रियों का व्यापार नहीं करना चाहिए। कई बार आपने देखा होगा कि बुद्ध के काल में भी बहुत सारे जो लोग हैं वो स्त्रियों को भेज दिया करते थे। तो कहते हैं कि ऐसा काम नहीं करना चाहिए। इवन आज भी आ, समाज में ऐसी घटनाएं आपने देखी होगी कई बार होते हुए नजर आता है। तो वे कहते हैं कि नहीं, ऐसा करना तो ये अपराध है, गुनाह है, हमें इस तरह के जो आजीविका है वो हमने बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। फिर वे कहते हैं कि जैसे आपने देखा होगा बहुत सारी जगह में मांस का व्यापार किया जाता है, तो वे कहते हैं कि हमने जीवों को मार करके ऐसे व्यवसाय को भी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। विशेष तौर पर वो बकरी पालन के लिए कहते हैं कि वो तो निश्चित तौर पे जब आप उसे पालना शुरू करेंगे तो उसका निश्चित तौर पर आप उसको सेल करेंगे या उसे बेच देते हैं तो स्वाभाविक वो हत्या के लिए बेची जाती है। तो उनका कहना था कि हत्या के लिए बेचना या ऐसा व्यापार करना, ऐसे व्यवसाय को करना वो ठीक नहीं है। इसलिए उन्हें वो बंदिश कहते हैं कि ये बंदिश लगानी चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ वो कहते हैं कि जैसे विषैले जो पदार्थ होते हैं, विषैले पदार्थ का बिल्कुल भी व्यापार नहीं करना चाहिए। जैसे पाइजन वगैरह, जैसे आपने देखा होगा कि जब आप इसको बेचेंगे तो इससे हानि ही उत्पन्न होगी, इससे लाभ प्राप्त नहीं होगा। आपके पास एक व्यक्ति को तो इससे पैसे प्राप्त हो सकते हैं, लेकिन जो जो लोग भी इसका सेवन करते हुए नजर आएंगे वे सब लोग मृत्यु को ही प्राप्त होंगे। तो जहाँ पर हानि होती है, जहाँ पर मृत्यु होती है, तो ऐसी चीज़ों को वो करने से मना करते हैं। फिर कहा गया कि व्यक्तियों का व्यापार है, जैसे नर का व्यापार जिसे कहा जाता है कि आदमियों को बेचा जाता था। जैसे आपने देखा होगा कई बार ये दास बना के रखा जाता था और लोगों को आजीवन इस तरह से बिल्कुल बंदी बना करके उनसे कार्य किए जाते थे। वो उनका कहना था कि ऐसे आदमियों को बेचना ये ठीक नहीं है, बल्कि मनुष्य को स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। आजीविका भी हो तो स्वतंत्र रूप से, लेकिन जहाँ पे हानि वाली आजीविका होती होगी तो वो गलत है। फिर कहते हैं कि वे नशीले पदार्थ का, विषैले और नशीले पदार्थ, इसका भी हमने व्यापार नहीं करना चाहिए। जैसे आपने देखा होगा चरस है, गांजा है, अफीम है, कच्ची पक्की शराब है, तो ये हानिकारक है, क्योंकि जब कोई आदमी इसका सेवन करेगा तो उसके परिवार को, उसके समाज के लोगों को स्वाभाविक तौर पर हानि होगी। हमें जिनको आदत लग जाती है तो उनको तो कुछ नहीं लगता, क्योंकि वो उससे संस्कारित हो चले जाते हैं। लेकिन इसका जो हानि है, आपने कई बार देखा होगा कि परिवार या समाज में और अलग-अलग जगह आप लोगों को ये हानि उठाते हुए या आपको हानि दिखती हुई नज़र आएगी, क्योंकि वो स्वाभाविक तौर पर होती है और लोगों को लगता है कि ये ठीक है। तो इस तरह से बुद्ध ठीक तरह से साइंटिफिक विचार के रूप में वो बताना चाहते हैं कि ये बहुत गलत है और इस तरह से जब हानि होती है तो किन किन तकलीफ़ों का हमें सामना करना पड़ता है, कौन कौन सी दिक्कतें मनुष्य के जीवन काल में आती है। तो वे इस तरह की आजीविका करने के लिए या ऐसे धन को अर्जन करने के लिए पूरी तरह से वो मना कर देते कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसलिए आपने देखा होगा कि चाहे वो भिक्खु हो या उपासक उपासिका हो, उनसे भी कहते कि आप लोगों को सम्यक आजीविका के आधार पर जीवन जीना चाहिए। जैसे भिक्खु को कहा कि आपको जो मिल जाता है वो ग्रहण करो, जो प्राप्त हो जाता है उसके आधार पर जीवन को जियो। और इस तरह से यदि आपने जीवन को जीने की कोशिश की है तो इसका जो लाभ है वो हमें प्राप्त होने की पूरी पूरी संभावना देखी जाती है और हम इसका जो असर है वो सद्भावना के रूप में हम समाज में देखते रहते हैं। तो ये पूरी तरह से ध्यान रखने योग्य बातें हैं। तो भिक्खु को कहा कि भाई तुम्हें चारिका करनी है और जो तुम्हें मिल जाता है उसे ग्रहण करना है, लेकिन अतिरिक्त जो किसी को हानि पहुंचा करके आप यदि उसका धन का अर्जन करते होंगे तो वो काफ़ी गलत है। वैसे ही उपासक उपासिकाओं के लिए भी उन्होंने काफ़ी कुछ ये बातें कही कि हम जो एक मनुष्य के जीवन में आए हैं तो ऐसे समय में हमें ये भावनाओं को बनाए रखने की कोशिश करना जिससे हम स्वाभाविक तौर पर अपने मन को शुद्ध भी रख सकते हैं और साथ में हम लोगों की भलाई भी कर सकते हैं। क्योंकि जो हम कर्म करते हैं वो सिर्फ लाभ के लिए नहीं है, तो वह कर्म जो है दूसरों की भलाई के लिए भी है। और कई बार आपने देखा होगा बहुत सारी चीज़ों में लोग मिलावट कर देते हैं। आज के समय में भी देखा होगा कि चाहे वो दवाइयाँ हैं या भोज्य पदार्थ है, खाद्यान्न सामग्री है और कई तरह की ऐसी चीज़ें हैं, आपने देखा होगा उसमें लोग मिलावट कर देते हैं धन अर्जन करने के लिए, तो वह गलत तरीके से धन को अर्जन करना वो कहीं ना कहीं हानि में तब्दील हो जाता है। वह कुछ देर के लिए हमें फ़ायदा तो देगा, लेकिन कहीं ना कहीं वो किसी न किसी मार्ग से आपने देखा होगा वो हमसे जो जिसे कहा जाता है कि हमें बदला ले लेना या वो कहीं ना कहीं चुकाना होता है जीवन काल में, तो वो एक जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं हमें देखने के लिए मिलते रहती है। तो ये जो स्वाभाविक मनुष्य का गुणधर्म बताया गया कि हम हमेशा कुछ न कुछ चाहिए की जो भावना होती है, हमें चाहिए, हमें कुछ ऐसी चीज़ें नहीं कि हमें नहीं चाहिए, तो वह जो ऐसे जो संसाधन है या ऐसी जीविका है या उसको जीवन जीने का एक बड़ा तरीका है, और उसके आधार पर हम बार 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 ये प्रयास करते रहते हैं कि ये कैसा जीवन मिलेगा और कैसे हम जीवन को अच्छा बनाएंगे। तो वो कहते हैं कि झूठ के रास्ते से जो कुछ भी हम लोग अर्न करते हैं, तो आजकल आपने देखा होगा कि समाज में बड़े पैमाने पर करप्शन बढ़ते हुए नज़र आता है, जिसे भ्रष्टाचार कहते हैं। तो वह कहीं ना कहीं ये करप्शन या भ्रष्टाचार जो है वो लोगों की हानि करता है। तो आपने देखा होगा एक छोटे छोटे काम करके भी जो लोग हैं धन अर्जन करते हैं, और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कई बार आपने महसूस किया होगा कि कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करते लेकिन फिर भी बड़े रकम लोग जो है वो कमा लेते हैं। तो वह किस तरह का यह मार्ग है, लोगों को जीने के लिए तो बड़ा अच्छा है, लेकिन जो मनुष्य की कई तरह की हानियाँ होती हैं, मानसिक हानियाँ या शारीरिक हानि, वो कहीं ना कहीं हमें अनेक प्रकार के कष्ट देते रहती है। तो यह एक बड़ा सुंदर मार्ग हमें बताया कि हमें जीवन को सही तरीके से जीना, जीवन को खुश रहकर जीना, जीवन में शांति के आधार पर जीवन को जीना। जब ये चीज़ें हमारे जीवन में देखने के लिए मिलती है तो इससे आपने देखा होगा संतुष्टि प्राप्त होती है, और संतुष्टि से बड़ा धन इस संसार में कोई नहीं है। पाली में इसे कहा जाता है संतुष्टि परम धनं, अर्थात संतोष सबसे बड़ा धन है। लेकिन बहुत सारे लोगों के पास बहुत कुछ है लेकिन वो सेटिस्फाइड नहीं है या वो संतुष्ट नहीं है। तो आपने देखा होगा कि वो नाना प्रकार के जो उनके मन में वेदनाएं या संवेदनाएं या नाना प्रकार के ऐसी हलचल देखने के लिए मिल सकती है, और वो संतुष्ट दिखाई नहीं देते, न शांति होती है न सुख होता है। अब ये जब ये चीज़ें नहीं होगी तो जीवन में आप जो कुछ भी अर्जित करते हो, जीवन में जो कुछ भी हम लोग श्रम करते हैं, तो वो तो व्यर्थ में चला गया। क्योंकि हमारा जो मुख्य हेतु है हर चीज़ के पीछे का, जो जिसे हम अल्टीमेट गोल कहते हैं, वह है सभी प्रकार के कार्यों से मिलने वाला हमें सुख। और वो सुख यदि नहीं मिल रहा होगा, हम संतुष्ट नहीं हो रहे होंगे, तो हमारा जीवन तो कार्य जो भी करते होंगे वो सब व्यर्थ है।
और उस व्यर्थता के आधार पर नहीं तो बुद्ध ने ठीक तरह से हमें बताने की कोशिश की कि हम अलग अलग तरह के जीवन को जीते हैं। आपने देखा हो कि हर एक आदमी का अपना एक रुचि होती है, हर एक आदमी का अपना एक इंटरेस्ट होता है और उसके आधार पर वो अपने कार्यों को करते रहता है। लेकिन इसमें धार्मिक कसौटी उन्होंने खासकर लगाई कि हम धम्म के आधार पर अपने जीवन में उन सद्गुणों को अपनाएं और सद्गुणों को अपना करके फिर हम कार्य जब करते हैं तो उस कार्य का जो लाभ है वह हमारे लिए और दूसरों के लिए भी होते हुए नज़र आता है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ तो अपने स्वयं के लिए हानि और दूसरों के लिए भी हानि होते हुए नज़र आती हैं और इसका अलग अलग तरह से आप लोग परिणाम देख पाएंगे, अलग अलग तरीके से उनको चीज़ों को कर पाएंगे। तो वह यही एक मार्ग है। तो आपने देखा कई लोग ऐसे हैं कि वो अपना जो पसंद का जो व्यापार है वो चूज़ करते हैं अपनी आजीविका को चलाने के लिए। यदि वो सही नहीं है तो कई बार दंडित होना पड़ता है, लेकिन वो सही है तो उसके माध्यम से उसको उसकी अपनी एक लोकप्रियता भी मिलती है, उसे लोग अच्छा मानते हैं क्योंकि वह कल्याणकारी भावना होती है। तो बुद्ध अधिकतर अपनी आजीविका के लिए जो बताना चाहते कि मनुष्य जो भी करे तो उसके अंदर में कल्याणकारी भावना होना अत्यंत ज़रूरी है। जब वो कल्याणकारी भावना होती है तो उस कल्याणकारी भावना से मनुष्य स्वाभाविक तौर पर अपने जीवन को बेहतर बना सकेगा, अच्छी तरह से कर सकेगा। और यह जीवन हम जब बार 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 इन चीज़ों को करते हुए नज़र आएंगे तो वो जो फीलिंग्स है, जो हैप्पीनेस की फीलिंग्स है, जो हमारे सदाचरण का जीवन का एक भाव है, वो स्वाभाविक होते हुए हमें नज़र आएगा। और इसको करने के लिए मनुष्य अथाह परिश्रम करते रहता है, कष्ट करते रहता है। तो वे कहते हैं कि जो बुरी तरीके से भावना को बना करके हम श्रम करते हैं, इसकी जगह में अच्छे भावना को बनाए रखने के लिए कोशिश करना कि मैं जो भी कार्य करता हूँ तो जागरूक होकर करता हूँ, ध्यानपूर्वक करता हूँ और वह उसमें कल्याणकारी भावना इसमें छुपी होती है, इस पर मैं पूरी तरह से जोर देते रहता हूँ। और यही सत्य है, वास्तविकता है, जिससे मनुष्य के जीवन में जो अलग-अलग तरह का जो भाव है वो हमें देखने के लिए मिलता है। लेकिन सम्यक आजीविका वह आजीविका है जिसके आधार पर हम अपने स्वयं के और दूसरे के जीवों को, दूसरे जीवों को भी हम लोग वह अवसर प्रदान करते हैं जिसमें किसी भी प्रकार का कोई हानि ना हो, किसी भी प्रकार के कोई दिक्कत ना हो। यही एक सम्यक आजीविका है। अच्छे तरीके से वह धन का अर्जन करके अपनी जीविका को चलाने की कोशिश करना, उसका जो आधार बताया गया है वो सील, सदाचरण और ये अष्टांगिक मार्ग है जो आज मैंने आप लोगों को सम्यक आजीविका जो मैंने आप लोगों को विस्तार से बताया है। आप सब उपासक उपासिकाओं और सभी लोगों ने आज की इस देशना को सुना है तो मैं सबका बहुत बहुत धन्यवाद अदा करता हूँ। आप सुखी हो, दीर्घायु हो, स्वस्थ रहे, ऐसी मंगल कामना करते हुए यहीं रुकता हूँ। बहुत शुभ मंगलम।
धन्यवाद भंते जी।
साथियों, आज के इस विशेष प्रोग्राम में बस इतना ही। अब समय हो चुका है आज के प्रोग्राम के विश्राम होने का, लेकिन उसके पहले आपको बताते चलें कि आपके मन में भी जो प्रश्न हो या वो जो जिज्ञासाएं हों, आप इस प्रोग्राम के माध्यम से पूछ सकते हैं। और प्रश्न पूछने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर nine six three nine zero one zero one zero nine पर आप अपना प्रश्न भेज सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नीचे चल रही है, उस पर भी आप अपना प्रश्न भेज सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप अपनी जिज्ञासाओं को दबाएंगे नहीं और हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बन अपनी जिज्ञासा को शांत करेंगे। तब तक मैं आरपी सिंह बनते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी के साथ लेता हूं विदा। कल इसी समय आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।